बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। Abeeha's cooking में मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने जा रही हूँ कढ़ी की एक ज़बरदस्त सी रेसिपी, जिसके लिए मैंने ले लिया है ऑयल एक कप और इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ प्याज। प्याज जो है वो मैंने काट लिए हैं और ये हैं जी तीन अदद प्याज, ठीक है। इनको यहाँ पे मैं कर लूँगी गोल्डन ब्राउन, डार्क ब्राउन आपने नहीं करना है, ठीक है, जस्ट इनको सॉफ्ट करना है। तो ये जी एक ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी है कढ़ी की। कढ़ी की ऑलरेडी एक रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है, उसका लिंक भी मैं आई बटन में दे दूँगी और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, आप उसको भी ज़रूर देखिएगा। वो भी झटपट बनने वाली कढ़ी है जिसको मैंने बिल्कुल डिफरेंट मेथड के साथ बनाया है और ये जो है बिल्कुल डिफरेंट मेथड है। तो आपको जो इज़ी लगे आप उस मेथड को अडॉप्ट कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे प्याज हो रहा है गोल्डन ब्राउन और जब थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तो आपने साथ साथ चम्मच जो है चलाते जाना है। चम्मच आपने यहाँ पे अब रोकना नहीं है क्योंकि क्योंकि जब प्याज ब्राउन होना स्टार्ट हो जाता है तो फिर एकदम जो है साइडों से जल जाता है। अच्छा जी, जब तक प्याज ब्राउन हो रहा है, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो उसको लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दिया कीजिए ताकि जो है लेटेस्ट वीडियोज़ आपको मेरी मिलती रहें। यहाँ पे मैं क्विकली जो है प्याज को ब्राउन कर लेती हूँ और उसके बाद जो है हम इसमें वन बाय वन सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करते चले जाएंगे। अच्छा जी, सबसे पहले यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट वन टेबल स्पून और साथ ही मैं इसको यहाँ पे हिला लूँगी ताकि जल ना जाए। तो यहाँ पे इसको दो मिनट भून लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिए हैं टमाटर, तीन अदद टमाटर का पेस्ट लिया है, फ्रेश टमाटर भी यूज़ कर सकते हैं। तीन अदद टमाटर हैं और इसको भी यहाँ पे मैं भून रही हूँ। दो से तीन मिनट हम लोग यहाँ पे अब मसाले को दरमियानी आंच पे अच्छा सा भूनेंगे और उसके बाद जो है मसाले ऐड करेंगे। पहले मसाले ऐड नहीं करने, पहले आपने मसाले को यहाँ पे अच्छी तरह भून लेना है। तो ये तकरीबन मैंने भून लिया है। अब मैं यहाँ पे इसमें ऐड कर रही हूँ नमक डेढ़ टेबल स्पून, ठीक है, और रेड चिली पाउडर जो है वन टेबल स्पून इसमें चला गया है और हल्दी इसमें चली गई है वन टेबल स्पून। तो सिंपल थोड़े से मसाले मैंने यूज़ किए हैं, बेसिक यही तीन मसाले यूज़ किए हैं, कुछ भी एक्स्ट्रा यूज़ नहीं किया। और आप देखेंगे कि क्या कमाल का टेस्ट आएगा सिर्फ इन मसालों के साथ कढ़ी का। ये ज़बरदस्त किस्म का मसाला तैयार हो चुका है। और यहाँ पे अब मैंने ले लिया है बेसन टेन टेबल स्पून, ठीक है। ये बड़ा बाउल है, उसमें मैंने बेसन को इस तरीके से पानी डाल के जो है पेस्ट एक बना लिया है और इसको जब पेस्ट ये बन जाएगा तो इसको मैं रख दूँगी साइड पे। दूसरी तरफ जो है मैं ले लूँगी दही। दही जो है ये मेरे पास है वन के जी, ठीक है। इसको इस तरीके से आप जो है थोड़ा सा पहले बीट कर लें और फिर आप जो है इस दही को शामिल कर दीजिए इस बेसन के अंदर और साथ में इसी तरह आप इसको बीटर के हैंड बीटर की मदद से मिक्स कर लें ताकि जो है वो गुठली वगैरह ना बने। उसके बाद जो है हम इसमें ऐड करेंगे पानी, ठीक है। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपने इसमें इतना पानी शामिल कर लेना है जितनी कि इस बर्तन में जगह है, ठीक है। और साथ साथ इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें और फिर ये पानी सारा जो है मिक्सचर आपने उठाना है और डाल देना है जो हम मसाला तैयार कर रहे थे उसमें, ठीक है। और एक हाथ में से आप इसको डालेंगे दही को और साथ में एक हाथ में से चम्मच भी हिला लेंगे ताकि एकदम से गुठलियाँ ना बन जाएं और कढ़ी फट ना जाए। यहाँ पे आपने चूल्हे को कर लेना है फुल और साथ ही चम्मच हिलाते जाना है थोड़ी थोड़ी देर बाद ताकि कढ़ी फट ना जाए, ठीक है। तो ये एक छोटी सी टिप है जो मैं आपको दे रही हूँ। आपने कढ़ी को बिल्कुल नहीं छोड़ना, अदरवाइज़ कढ़ी जो है फट जाएगी। देखें कढ़ी को उबाल आना स्टार्ट हो चुके हैं। फुल आंच पे मैं इसको साथ साथ हिला रही हूँ। जब इसको फुल एक दफ़ा बॉयल आ जाएगा फिर आपने इसको हल्की आंच करके ढक के पकाना है। लेकिन जब तक बॉयल नहीं आता इसमें तो आपने इसको चम्मच जो है साथ साथ थोड़ी थोड़ी देर बाद हिलाते रहना है, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें अच्छा सा बॉयल आ चुका है तो यहाँ पे मैं इसको कवर कर रही हूँ और तीन से चार घंटों के लिए मैं इसको पका लूँगी हल्की आंच पे। अब हम यहाँ पे पकौड़े तैयार कर रहे हैं। बेसन मैंने ले लिया है और उसमें मैं नमक ऐड कर रही हूँ one tablespoon, red chilli add कर रही हूँ वन टेबल स्पून और साथ इसमें मैं ऐड कर रही हूँ crush red chilli one tablespoon और सूखा धनिया पाउडर इसमें चला जाएगा वन टेबल स्पून। इन सबको मैं मिक्स कर लेती हूँ और ऐड कर लेती हूँ पानी और बना लेती हूँ एक पेस्ट पकौड़ों के लिए। और बहुत इस टाइम आपने इसको पतला नहीं करना, ये मैं उसी टाइम पेस्ट बना के रख दूँगी और इसको भी मैं थोड़ी देर के लिए रेस्ट दूँगी ताकि अच्छे से हमारे जो हैं वो पकौड़े बने। तो ये तकरीबन पेस्ट मैंने कर लिया है तैयार। अब इसमें मैं ऐड कर लूँगी प्याज। प्याज इसमें मैं थोड़ा ज़्यादा ऐड करती हूँ, चार प्याज मैंने ले लिए हैं और साथ इसमें मैंने दो अदद आलू ऐड कर लिए हैं, हरी मिर्चें ऐड कर ली हैं तीन अदद और हरा धनिया काट लिया है ज़्यादा सारा। तो इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें और फिर आप इसको क्या करेंगे, ढक के थोड़ी देर के लिए रख देंगे और एंड में आपने कड़े पकौड़े बनाने हैं। और यहाँ पे कढ़ी हो चुकी है ज़बरदस्त किस्म की तैयार। मैं आपको इसकी शक्ल दिखा देती हूँ। तकरीबन साढ़े तीन घंटे हो चुके थे इसको पकते हुए। ये देखें ज़बरदस्त किस्म की ये थिक हो चुकी है। अभी इसमें कोई ऑयल वगैरह ऊपर नहीं आया, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है पकौड़े फ्राई करने के लिए और इसमें मैं पकौड़े जो है वन बाय वन करके डाल लूँगी और इनको मैं फ्राई कर लूँगी। पहले एक तरफ से बना पकाऊँगी और फिर दूसरी तरफ से। ऑलरेडी मेरे चैनल पे पकौड़ों की रेसिपी मौजूद है, अगर आप डिटेल रेसिपी देखना चाहते हैं तो मैं उसका लिंक जो है आई बटन में दे दूँगी और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूँगी। और यहाँ पे अब पकौड़े हो चुके हैं तैयार और इन पकौड़ों का मैं ऐड कर दूँगी गर्मा गर्म कढ़ी के अंदर और फिर आपने थोड़ी देर जो है आंच जलती रहने देनी है कढ़ी की और इन पकौड़ों को एक दो मिनट कढ़ी के अंदर जो है वो पका लेना है, ठीक है। तो ये मैं इन पकौड़ों को जो है अब निकाल लेती हूँ और इनको आप अगर तो ये अलग अलग हैं तो डायरेक्ट ही कढ़ी के अंदर डाल लें, अलग नहीं हुए हुए तो आप इनको पहले प्लेट में निकाल के अलग कर लें और फिर इनको जो है जो कढ़ी पक रही है चूल्हे के ऊपर उसके अंदर ऐड कर दीजिए, ठीक है। ये देख लें मैंने अभी तक चूल्हा बंद नहीं किया है और इनको मैंने डाल दिया है और कवर करके मैं इसको दो मिनट के लिए मज़ीद पका लूँगी और मैं मज़ीद पकौड़े बना के साथ साथ इसमें ऐड कर लूँगी। अच्छा, अब यहाँ पे पकौड़े ऐड करने के बाद हम लोग इसका तड़का तैयार कर लेंगे। पकौड़े ऐड करने के बाद आपने तड़का लगाना है, पहले तड़का लगा के बाद में पकौड़े नहीं डालने। ऑयल ले लिया एक कप और ज़ीरा उसमें ऐड कर रही हूँ डेढ़ चम्मच और साथ ही इसमें कड़ी पत्ता इसमें ऐड कर लिए हैं चार से पाँच अदद और इसमें फिर इसके बाद चल जाएगी मोटी इलायचियाँ दो और साथ ही हरी मिर्चें दो से तीन अदद और इस तड़के को मैं ऐड कर दूँगी कढ़ी के अंदर। इसकी एक छोटी सी टिप मैंने आपको दी है कि पकोड़े पहले ऐड करने हैं, इससे बहुत ही ज़बरदस्त आपके पकोड़े जो है मज़ीद नरम हो जाएंगे। तो ये हमारी कढ़ी हो चुकी है तैयार। मैं आपको इसकी फ़ाइनल शक्ल दिखाती हूँ। ये देखिए ढक दिया था मैंने इसको तड़का लगा के, ये देखिए ज़बरदस्त किस्म की फ़ाइनल इसकी लुक हो चुकी है तैयार। और अब मैं इसको कर लेती हूँ डिश आउट। ये देखें मैं आपको तोड़ के भी दिखाती ये पकौड़े, लेकिन मैंने नहीं तोड़े, मैं भूल गई थी तोड़ना। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सॉफ्ट पकौड़े और बहुत ही यम्मी किस्म की कढ़ी ये तैयार हुई है। और ऊपर मैंने इसको धनिया के साथ गार्निश कर लिया। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है, मुझे बताना है कैसी बनी आपकी कढ़ी। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल।